अस्सलाम वालेकुम, हाई माई फूडीज, वेलकम बाक तू माई चैनल, तो आज हम बनाएंगे आपल का हलवा, विच टेस्टी एंड माउधू, तो यहां मैंने लिये हैं 6 आपल्स जिसको मैंने वाश कर लिया था, तो अब हम आपल्स को कट कर लेंगे, और इसके बीज निक निकाल लेंगे, इसी तरह सारे आपल्स को कट कर लें, और इसके बीच निकाल लें, तो यहां हमारे आपल्स कट हो चुके हैं, अब हम इने ग्रेट कर लेंगे, कोई भी हल्वा बनाना आसान होता है, मगर जब ग्रेट करने की बारी आती है, तो बहुत मुश्किल काम होता है, तो यहाँ मैंने आपल्स को ग्रेट कर लिया है, अब हम इसका हलवा पनाएंगे तो हलवा बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पे कडाई जिसे मैंने गरम होने के लिए रख दिया है कडाई गरम हो चुकी है अब मैं इसमें आड करूंगी 4 टेबल स्पून ओफ देसी गी गी दालने के बाद मैं इसमें आड करूंगी कैशनेट्स, काजू और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करूंगी और अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे इसी घी में हम आड करेंगे ग्रेटेड आपल्स जब भी आप मार्केट से आपल्स लाते हो और कुछ आपल्स खटे निकल जाते हैं तो आप सोचते हो के इनका क्या करें तो आप इसी तरह का एक हलवा बनाएं और इसे आप सर्फ कर सकते हैं वैसे आपल्स की खीर भी बनती है इन्शाल्ला मैं आपके साथ उसकी रेसीपी भी जरूर शेयर करूंगी तो इस तरह आपल्स को भून लें ताकि इसका जो पानी है वो निकल जाए और अब मैंने इसमें आड़ किया है वन कप ऑफ शुगर और आधे से भी कम मैं इसमें शुगर फिर से आड़ करूंगी इट डिपेंज के आपके आपल मीठे हैं या खटे हैं अगर मीठे हैं तो चीनी आप कम ज्यादा कर सकते हो मैंने जो आपल्स लिये थे वो थोड़ा टैंगी थे आप देखोगे जब आप चीनी आड़ करोगे तो आपल और चीनी का पानी छूटने लगेगा अब मैं इसमें आड़ करूंगी साफरिन फूट कलर दाट इस वन फोर्थ टी स्पून दिस इस ओप्शनल तो आप देख सकते हो कितना पानी है हमें इसे ड्राइ करना है आप बीच में इसे ढख कर पकाएं तो इसका पानी जल्दी से ड्राइ हो जाएगा तकरीवन बीच से पच्छीस मिनिट में यह हलवा तयार हो जाता है काफी ड्राइ हो चुका है पानी अल्मोस्ट ड्राइ हो चुका है तो अब इसमें मैं आड करूंगी फ्राइट कैशुनेट्स मावा या खोया ताट इस त्री फोर्थ कब और कुछ चॉप्ट अल्मंड बाकी मैंने सर्फ करने के लिए लगाए फो गानिशिंग तो इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक कि यह अच्छे से मेल्ट ना हो जाए तो हमारा हलवा तयार हो चुका है अब हम इसे एक सर्फिंग बोल में निकाल लेंगे कहते हैं an apple a day keeps the doctor away try this simple recipe and know that apples can be made into a halwa which tastes like heaven तो मैंने इसे गार्णिश किया है विछ चॉप्ट अलमंग और फ्यू आपल स्लिस दो त्रयाट दिस रेसिपी और लेट में आ इन दे कमें सेक्टिन तिल थे चेर बबाई आपिन्स कुपिए प्याइब को सब्सक्राइब कर दिल थे चाहिए अपिन्स इस कुगें